Hello everyone, अब तक अपन ने डिमांड की फाइव लेक्चर्स कंप्लीट कर चुके हैं and this is the six lecture of demand. इसमें हम पढ़ेंगे सब्स्टिट्यूट और complementary goods में क्या डिफरेंस है। substitute goods कौन से होते हैं ये हम पहले पढ़ चुके हैं लेक्चर नंबर थ्री में I think. And complementary goods क्या होते हैं, इसके Example क्या होते हैं, ये सब हम पहले लेक्चर में पढ़ चुके हैं। अब हम पढ़ते हैं कि दोनों में डिफरेंस क्या है। देखिए, substitute goods कौन से होते हैं। substitute goods वे गुड्स होते हैं जो किसी एक गुड्स के प्लेस पे किसी दूसरे गुड्स को यूज़ में लाते हैं। जैसे which use in place of each other. Substitute goods those goods which use in place of each other. ऐसे गुड्स जो किसी एक गुड्स के प्लेस पे दूसरे गुड्स को यूज़ कर सकते हैं ऑलमोस्ट सेम सेटिस्फेक्शन के लिए। सो, इसमें क्या है important, which you in place of each other. ये इतना इतनी लाइन याद रखिए, which use in place of each other. ऐसे गुड्स जो किसी एक गुड्स के प्लेस पे हम किसी दूसरे गुड्स को यूज़ में ला सकें, वो कौन से गुड्स होते हैं, substitute goods. इसके बाद आते हैं हम कॉम्प्लीमेंट्री पे। ऐसे गुड्स जो दो गुड्स साथ में यूज़ में लाए जाएं वो होते हैं complementary goods. ऐसे गुड्स जो दो गुड्स को हमें साथ में यूज़ में लाना होता है, अगर हम उन दोनों को हम अलग अलग यूज़ करेंगे तो वो साथ नहीं यूज़ कर पाएंगे। तो ऐसे गुड्स जो दो गुड्स को हम साथ में यूज़ में लाते हैं वो होते हैं complementary goods. Complementary goods are those goods which use together. ये which use together, इस complementary goods की डेफिनेशन में ये वाला वर्ड बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, टुगेदर, which use together. और substitute goods में which use in place of each other. फिर से समझते हैं हम, substitute goods वे गुड्स होते हैं, ऐसे गुड्स जिनको हम किसी एक गुड्स के प्लेस पे किसी दूसरे गुड्स को यूज़ में ला सकते हैं, वो होता है substitute goods. Complementary goods वे गुड्स होते हैं जिनको हम दो गुड्स को साथ में यूज़ में लाते हैं। जैसे टी एंड कॉफ़ी कौन से होते हैं हमारे substitute goods होते हैं। टी एंड कॉफ़ी में अगर हमें टी चाहिए, टी नहीं मिलती है तो हम कॉफ़ी को यूज़ कर सकते हैं। लेकिन अगर हमें कॉफ़ी पीना है, मान लो कॉफ़ी वहाँ अवेलेबल नहीं है, टी है तो हम उससे भी काम चला सकते हैं। और complementary goods में ऐसा है कि कार है हमारे पास, पेट्रोल नहीं है उसमें तो हम कहीं नहीं जा सकते, और हमारे पास पेट्रोल है, कार या बाइक नहीं है तो हम उसका यूज़ नहीं कर सकते। ठीक है, अब आता है हमारा second point, nature of demand. ठीक है, तो Nature of demand में होता है substitute goods कॉम्पिटिटिव नेचर का होता है, कॉम्पिटिटिव डिमांड होती है इनकी। substitute goods की डिमांड कौन सी होती है, कॉम्पिटिटिव डिमांड्स। फिर कॉम्प्लीमेंट्री में कौन सी होती है, जॉइंट। कॉम्पिटिटिव यहाँ पे क्यों होती है सब्स्टिट्यूट में, क्योंकि टी एंड कॉफ़ी दोनों ऑलमोस्ट सेम सेटिस्फेक्शन के लिए यूज़ किए जाते हैं, या फिर एक गुड्स के प्लेस पे हम किसी दूसरे गुड्स को यूज़ में लाते हैं तो हम टी के प्लेस पे कॉफ़ी को यूज़ कर सकते हैं और कॉफ़ी के प्लेस पे टी को यूज़ कर सकते हैं। तो ये दोनों क्या हुआ हमारे कॉम्पिटिटिव नेचर में हुए, है ना। तो substitute goods are those goods have competitive demand. फिर उसमें आया हमारा टी एंड कॉफ़ी। फिर आते हैं complementary goods. Complementary goods वे गुड्स होते हैं जो जिनकी हम डिमांड जॉइंट रहती है। जॉइंट मतलब क्यों? क्योंकि कोई भी एक एक थिंग को हम यूज़ में नहीं ला सकते। जैसे कार और पेट्रोल है तो दोनों को हमें साथ में यूज़ में लाना होता है, इसलिए इनकी क्या होती है, जॉइंट डिमांड होती है। इसके बाद आता है Relationship. इनकी हमेशा पॉजिटिव होती है। substitute goods की Relationship हमेशा पॉजिटिव इन नेचर में होती है, पॉजिटिव होती है। Relationship substitute goods की हमेशा पॉजिटिव होती है, complementary goods की हमेशा निगेटिव होती है। complementary goods की जो Relationship है वो होती है निगेटिव। इसके बाद आता है Example, जो मैं अभी थोड़ी देर पहले ही बताया था, tea and coffee and Pepsi and Coke substitute goods का Example है, और complementary goods का Example है टी एंड शुगर। यदि हम टी बनाएंगे तो उसके लिए हमें शुगर ज़रूरी है, और कार है हमारे पास तो उसके लिए पेट्रोल भी ज़रूरी है, ठीक है। तो ये हमारे हुए complementary goods के Example और ये हमारे हुए substitute goods के Example. फिर से समझते हैं। फर्स्ट पॉइंट है हमारा Meaning. Meaning में आता है substitute goods are those goods which use in place of each other. फिर आता है हमारा complementary goods. Complementary goods are those goods which use together. फिर इसके बाद आता है हमारा Nature of demand. तो substitute goods का नेचर होता है कॉम्पिटिटिव डिमांड होती है, और complementary goods में जॉइंट डिमांड होती है। इसके बाद आता है Relationship. substitute goods की Relationship हमेशा पॉजिटिव होती है और complementary goods की Relationship हमेशा निगेटिव होती है। इसके बाद आता है Example. substitute goods के Example में होता है tea and coffee and Pepsi and Coke, और complementary goods के Example में होता है tea and sugar and car and petrol. यहाँ तक हमारा डिफरेंस हमारा हमने अभी तक छह लेक्चर्स में दो डिफरेंस कवर कर चुके हैं। That is first था हमारा इंडिविजुअल एंड मार्केट डिमांड का difference, and the second is complementary and substitute का गुड्स का डिफरेंस। दोनों ही डिफरेंस हमारे लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, दोनों में डिफरेंस हमें पता होना चाहिए और दोनों ही एग्जाम के लिए बहुत इंपॉर्टेंट हैं। तो यहाँ तक अपना सिक्स लेक्चर कंप्लीट होते हैं। यदि कोई भी डाउट है इनमें तो मुझे कमेंट बॉक्स में मेंशन कर दें। यदि स्पीड ज़्यादा लगती है स्लो करने के लिए कमेंट बॉक्स में मेंशन कर दें। Thank you for watching.